हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे। आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ रबड़ी। इंस्टेंट रबड़ी रेसिपी है ये और झटपट से बन जाती है और टेस्ट तो इतना अच्छा होता है ना कि आप बार बार से बनाओगे। अगर कोई मेहमान अचानक से आ जाए तो भी आप ये इसे झटपट से बना सकते हो। मात्र पाँच या दस मिनट में ये बनकर रेडी हो जाती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से ये तैयार होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। इंस्टेंट रबड़ी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक पैन और पैन में मैं ले रही हूँ ये एक कप मिल्क पाउडर है। ये किसी भी ब्रांड का आप ले सकते हो। मेज़रमेंट आप किसी भी कप से कर सकते हो, किसी कटोरी से भी कर सकते हो। तो ये एक कप मैंने ले लिया है मिल्क पाउडर और इसमें मैं इसी कप से ले रही हूँ एक कप पानी। तो पानी डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। कोई भी लम्स इसमें नहीं रहना चाहिए, कोई गुठलियाँ मिल्क पाउडर की नहीं होना चाहिए। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं, इसे अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटते हुए मिक्स करना है ताकि इसके लम्स ख़त्म हो जाएँ। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो ये मैं चार छोटे चम्मच चीनी डाल रही हूँ क्योंकि मिल्क पाउडर हमने डाला है, ऑलरेडी मिल्क पाउडर मीठा होता है। चीनी की मात्रा आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। दो हरी इलायची को पीस कर डाल दिया है और बस इन चीज़ों को हम फिर से अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ये घर में बनी हुई जो मलाई होती है ना दूध की, बस वही मैं दो से तीन बड़े चम्मच इसमें डाल रही हूँ। ये डालने से क्या होगा, थोड़ा सा मावे वाला टेक्सचर भी आ जाएगा और हमने इसमें दूध नहीं डाला है, दूध बिना दूध के हम इसे बना रहे हैं तो एक दूध वाला भी टेक्सचर इसमें आ जाएगा। तो जो टेस्ट है ना वो दूध का भी आएगा, मावे का भी आएगा और हमने इसमें घी का इस्तेमाल भी नहीं किया है, इसलिए हमने मलाई डाली है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद ये थोड़ा सा पनीर है एक कटोरी, तो इसे मैंने क्रश कर लिया था, इसे भी हम डाल देंगे इसी में। पनीर डालने के बाद अच्छे से कर लेना है मिक्स और सारी चीज़ों को मिक्स करके अब हम इसे गैस पर चढ़ा देंगे। तो चलिए गैस पर चढ़ा देते हैं। गैस पे चढ़ा के इसे पहले हाई फ्लेम पर चलाएँगे ताकि इसमें बॉयल आ जाए। जब अच्छा सा बॉयल आ जाएगा तो उसके बाद हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। तो चलिए इसे हाई कर कर इसे अच्छे से चला लेते हैं इसके बॉयल आने तक। और ये देखिए इसमें बॉयल आ गया है। अब आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे करोगे ना तो जल्दी जल्दी से बहुत गाढ़ा हो जाएगा और फिर जो टेक्सचर हमें रबड़ी वाला चाहिए वो नहीं आएगा। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे पकाना है। तो बस थोड़ा सा गाढ़ा होने तक और झटपट से ये गाढ़ा हो जाता है। मात्र पाँच मिनट लगते हैं गाढ़ा होने में, पाँच से दस मिनट लगेंगे। आप झटपट से इसे बनाकर रेडी कर सकते हो। बिल्कुल भी टाइम इसमें लगता नहीं है और झटपट से ये इंस्टेंट रबड़ी रेडी हो जाती है। और टेस्ट तो इतना अच्छा आता है कि आप ना मार्केट की रबड़ी खाना भूल जाओगे।
एक बार इस तरीके से, इस तरह से बनाकर ज़रूर देखिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने अगर ऐसी रस रबड़ी बनाई तो आपकी रबड़ी कैसी बनी, कैसा लगा आपको उसका स्वाद, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए हमारी जो रबड़ी है उसका टेक्सचर देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ कितना बढ़िया आया है। बिल्कुल मलाईदार बनी है, जैसे मार्केट में बनती है ना, बिल्कुल उससे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट और टेक्सचर है इसका। बस अब इसे हम सर्व कर लेते हैं, इससे ज़्यादा इसे पकाना नहीं है। एक बोल ले लिया है और उसमें निकाल लेते हैं सारी रबड़ी को। ये देखिए हमारी इंस्टेंट रबड़ी बनकर रेडी है। मात्र पाँच मिनट में हमने इसे बनाकर तैयार कर लिया है, बिल्कुल भी टाइम इसमें नहीं लगता है। अगर आपके पास पनीर ना हो तो आप दूध को फाड़कर भी इसे बना सकते हो। तो देखिए कितनी बढ़िया रबड़ी बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी रबड़ी है ये, आप यकीन नहीं मानोगे। एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा इस तरीके से और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे भी ना खुशी हो कि आपने इस तरीके से बनाई तो आपको भी अच्छी लगी। और अगर वीडियो पसंद आ रहा हो ना तो प्लीज़ लाइक तो करना बनता है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। बिना दूध के हमने इसे बनाया है, इसमें हमने दूध का इस्तेमाल नहीं किया, ना ही मावे का इस्तेमाल किया है। इतनी मलाईदार रबड़ी आपने मार्केट में तो खाई होगी, बट बहुत ही महँगी होती है वो। आप इसे बनाकर देखिए, हमने बहुत कम इंग्रेडिएंट से और बहुत ही कम बजट में इसे बनाकर रेडी कर लिया है। और मैंने इसे पिस्ते से, कटे हुए पिस्ते से गार्निश किया है। आप चाहो तो कैसे भी गार्निश कर सकते हो, इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह मिला सकते हो। तो ये देखिए कितनी बढ़िया रबड़ी बनकर रेडी हो गई है, लग रही है ना बिल्कुल मलाईदार। फ्रेंड्स लाइक करना तो बनता है, लाइक बहुत ही कम आते हैं। तो ये था आज का वीडियो, अगर पसंद आया हो तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.